मैं अब क्या करने माला हूँ एक छोटा सा ओडियो प्ले करूँ आ यहां पे डॉक्टर एपीजे अब्तुलकलाम का आप में से कितने लोगों ने उनकी एक ऑटो बाइगरफी है यूट्यूब के ऊपर जो गुलजार ने बोली है गुलजार सापने कितने लोगों ने सुनी है किसीने लही किसी नहीं थे क्या है हनी सिंग के गाने कितने लोगों आएगी सनी लेओन आएगी आप नेट पर देट चाहिए ने पर जो इसका अधी यह नियुन सर्च रहोगे हो गया टाइम पस पोलते रहेंगे आपके पेरेंट पेटा यह मत कर मों मत कर नहीं ममा फुछ नहीं कर रहा है तो पढ़ाई कर रहा हूं वह रहा हूंटी पढ़ाई कोई पढ़ाई कोई बढ़ाई करने की, if you need a reason to do something extraordinary, you need a purpose, जीने की कोई वजय चाहिए, को inspiration चाहिए, कौन है, कहां से आएगी वो, I strongly recommend you all, strongly recommend you, इतना strongly मैंने कभी अपनी लाइप में किसी के लिए रिकमेंड नहीं किया, Dr. A.P.J. अब्दुलकलाम, students के लिए, उनसे बड़ी inspiration इस पूरी दुनिया में कोई नही है, students के लिए, प्ले कर दो एक बर, ओडियो प्ले कर दूआ, उन्ने सो नवे के रिपब्लिक डे पर, देश ने मिसाइल प्रोग्राम की काम्याबी का जश्न मनाया, मुझे पद्म विभूशन से नवाजा गया, और डॉक्टर अरुना चलम को भी, दस साल पहले पद्म विभूशन की यादें एक बार फिर हरी हो गए, रहन सैन मेरा अब भी वैसा ही था, जैसा तम था, दस बाइबारा का एक कमरा किताबों से भरा हुआ, और कुछ जरूरत का फ़नीचर जो किराय पर लिया था, फर्क इतना ही था कि तब ये कमरा त्रिवेंडरम में था, अब हैतराबाद में। वेटर मेरा नाश्टा लेकर आया, इडली और चाच और आँखों में एक खामोश मस्कराहट, मुबारक बाद की, मैं अपने हमवतनों की इस नावाज़श से छलग गया। मैं जानता हूँ कि बहुत से साइंसदान और इंजीनियर मौका मिलते ही वतन छोड़ जाते हैं, दूसरे मुलकों में चले जाते हैं, ज्यादा रुपया कमाने के लिए, ज्यादा आमदनी के लिए, लेकिन ये आदर महबत और इससत क्या कमा सकते हैं, जो उन्हें अपने व मुझे अपने रिटार्मेंट का इंतजार था, चाहता था कि गरीब बच्चों के लिए एक स्कूल खोलूं, ये वो दिन थे जब मैंने सोचा कि अपनी जिन्दगी के तजरुबे, मुशाहिदे और वो तमाम बातने कलम बंद करूं, जो दूसरों के काम आ सकें, एक तरह से अपनी सौने अमरी लिखों, अपनी जीवनी, मेरे ख्याल में मेरे वतन के नाजवानों को एक साफ नजरिये और दिशा की जरूरत है, तब ही ये अरादा किया कि मैं उन तमाम लोगों का जिक्र करूं जिनकी बदालत मैं ये बन सका जो मैं हूँ, मकस्द ये नहीं था कि मै कुछ बड़े बड़े लोगों के नाम लो, बलके ये के कोई शक्स कितना भी छोटा क्यों न हो, उसे होसला नहीं छोड़ना चाहिए, मसले, मुश्किलें जिन्दगी का हिस्सा हैं, और तकलीफें गाम्यावी की सचाईया हैं, जैसे कहा है किसी ने, खुदा ने ये वादा नहीं किया कि आस्मान हमेशा नीला ही रहे गा, सिंदगी भर फूलों से भरी राहें मिलेंगी, घुदा ने ये वादा नहीं किया कि सूरज है तो बादल नहीं हूंगे, खुशी है तो खम नहीं, सुकॉन है तो दर्द नहीं होगा, मुझे ऐसा कोई खुरूर नहीं कि मेरी जिन्दगी सब के लिए एक मिसाल बनेंगे मगर ये हो सकता है कि कोई मायूस बच्चा किसी गुमनाम सी जगा पर जो समाज के किसी माजूर हिस्से से तालुक रखता हो ये पढ़े और उसे चैन मिले ये पढ़े और उसकी उमीद रोशन हो जाए हो सकता है ये कुछ बच्चों को नाउमीदी से बाहर ले आए और जिसे वो मजबूरी समझते हैं वो मजबूरी ना लगे उन्हें यकिन रहे कि वो जहां भी हैं खुदा उनके साथ है काश हर हिंदुस्तानी के दिल में जलती हुई लोग को पर लग जाए और उस लोग की परवास से सारा आसमान रोशन हो जाए कर देखा क्या है हां ऐसे लोग को सुनना है ऐसे लोग की बाते अंदर जाने देनी है सोचो अगर आप क्यूंभी सोच ऐसी हो जाए तो क्या होगा आप कि अधिया बाद में बदलेगी पहले आपकी जिंदगी बदलेगी सबसे बेले तुनिया को आप तक नहीं बदल सकते जब तक खुद को नहीं बदलो गए एक बार अंदर ये पनप गयाना मुझे भी कुछ ऐसा करना है यार कुछ तो करना है होसला बनना है दुनिया के लिए चै कुछ लोग ही मेरे को देख करके इंस्पायर हो कुछ करना है ऐसी थोड़ी आया और चला गया क्या है कुछ करना है ऐसे लोग को सुनना है ऐसे लोग की ऑटो बाइग्रफी को सुनना है और उसकी गहराई में जाना है इसना को बसुल कॉति क्रणिए के साथ कर लोग दो वास्ति आप Люб से in मीआ यहज़िए का देख सकते नहीं कर सकतें इंपॉसिबए क्या नहीं कर सकतें आप चा फरक है उन्में डॉक्टर कलाम में, मुझ में, या ऐसे और, पता नहीं, कितने आए, कितने गए, कितने और आने वाले हैं। किया फर्क है? है, एक झूट है जो जाकर आपके दिमाद में किसी नहें घुषा दिया है , फर्क है फरुлет है उनके अंदर कुछ स्पेशल है, कुछ नहीं है जिसका डिजायर जितना बड़ा है उसकी सक्सेस उतरी बड़ी है मेरे अलमुस हर सेमिनार में मेरे सेक कुछ ज़रूर पूछा जाता था तो मैंने इस बार सोचा कि उसका रिकॉर्ड कर देता हूँ आप लोग के लिए वो कुछ नहीं है कि जो आप फ्री के सेमिनार्स करते हो इसमें आपका क्या फायदा है या इसको दूसरे तरीके से देखो कुछ लोग तो पूछते भी नहीं थे वो सीधा बोलते थे कि आप जो फ्री के सेमिनार्स कर रहे हो इसमें जरूर आपका कोई नो कोई फायदा होगा बताओ क्या है आपका फायदा